दोस्तो क्या मनी प्लांट चुरा कर घर में लगाने सी धनी होते हैं? क्या मनी प्लांट चुराने सी ब्यक्ती करूरपती हो जाता है? आईए जानते हैं. दोस्तो ऐसा माना जाता है कि मनी प्लांट का पौधा जितना ग्रोथ करेगा उतना ही जादा हमारे घर में पैसो की बरकत होती है. ऐसे में आप कितने ही परेशान क्यों नहों, घर में लगा हरा भरा मनी प्लांट आपको धनी बना ही देता है. बास्तप में इसके कुछ नियम होते हैं यदि आपके घर में मनी प्लांट लगा हुआ है तो इस बात का खास ध्यान रखें बहीं बास्तु शास्त्र के अनुसार मनी प्लांट पौधा ऐसा है जो पूरी तरह से हमारी आर्थिक इस्तिती से जुड़ा हुआ है इसलिए इस पौधे को मनी प्लांट का नाम दि करने में बहुती लाप मिलेगा तो चलिए जानते हैं दोस्तो मनी प्लांट जैसा की नाम से ही पता चलता है कि हमारी आर्थिक इस्तिती बहतर बनाता है दूसरी और इस पौधे के बारे में ये जानकारी जरूर ले लेनी चाहिए कि इसे कभी भी खरीद कर घर में मत लगान दोस्तो मैं आप से फिर कह रहा हूँ कि मनी प्लांट को कभी भी खरीद कर मत लगाना बलकि किसी के यहां से चुरा कर अपने घर में लगाना चाहिए मनी प्लांट किसी ऐसे घर से चुराएं जिसकी आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत हो वो ब्यक्ती बहुत धनी होना चाहिए दोस्तो आप मानो या ना मानो लेकिन मैंने खुद मनी प्लांट को चुरा कर अपने घर में लगाया है और मैं आज बहुत धनी हूँ लेकिन याद रहे मनी प्लांट चुराते बक्त कोई आपको देख न पाए मनी प्लांट आप रात में भी ला सकते हैं जब आप मनी प्लांट चुरा कर चुप चाप अपने घर ले आएं तब इसको किसी साप मिट्टी में तुरंत लगा दे या किसी बोतल में साप पानी में डाल कर रख दे ऐसा करने से किसमत चमक जाती है अगर आप इस बात पर बिश्बास नहीं करते तो एक बार कहीं से मनी प्लांट चुरा कर ले आएं और इसको किसी गमले में या किसी बोतल में पानी भर कर रख दे या किसी जबीन में गार दे आपको कुछी समय में अच्छे परिनाम मिलना शुरू हो जाएंगे लेकिन याद रहे मनी प्लांट को चुराते बक्त अगर किसी की नजर पड़ जाए तो इसका कोई भी फाइदा नहीं होता दोस्तो मनी प्लांट को लगाने की दिशा मनी प्लांट को घर के बीच में लगा सकते हैं हिंदू धरम के अनुसार साउथ एस्ट में भगबान गणपती का वास होता है मनी प्लांट का पौधा भाग्य का प्रतीक माना जाता है इसलिए ध्यान रहे कि मनी प्लांट को हमेशा दक्षिन पूर्भ में ही लगाना चाहिए इसके पीछे का कारण ये है कि इस दिशा के देपता सिरी गनेश जी है जो सभी बिगिनों के नाशक है ये सबसे शुब दिशा मानी जाती है इस दिशा में मनी प्लांट को रखने से कभी भी धन की कमी नहीं होती दोस्तो माता लक्ष्मी जिस घर में होती है बहां कभी धन की कमी नहीं होती अगर आप सच्चे दिल से माता लक्ष्मी को अपने घर पर बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें माता लक्ष्मी स्वागत है आपका हमारे घर में मा के लिए एक लाइक तो बनता है जै माता लक्षमी